Welcome back guys, here I am Hemant and you are watching H C gaming. So दोस्तों, यहाँ पर क्या pubg mobile दोबारा आएगा, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क बनकर रह गया है। ये काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है अब तक। काफ़ी बंदे कह रहे थे कि भैया सात दिन में आ जाएगा, तो अभी तक तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि मुझे नहीं लगता दोस्तों कि अब वो इतना जल्दी आने वाला है। क्योंकि आप सीरियसली देखिए, जब भी अपडेट आने वाली थी, जैसे एरेंगल टू पॉइंट ज़ीरो एक साल तक लटकाया था, तो एक अपडेट देने में इतना टाइम लगता है अगर एक गेम को, तो क्या वो फटाक से एक नया गेम लॉन्च कर सकते हैं, वो भी इतनी जल्दी? बहुत ज़्यादा मुश्किल मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर। अगर आएगा भी तो भाई लंबा टाइम गया यहाँ पर, लगभग एक दो महीना तो बिल्कुल से नहीं आने वाला है। उसके बाद अगर आए तो आए, लेकिन अभी भी कोई चांस लग नहीं रहा है कि वो लौट कर भी आएगा, क्योंकि इंडिया के जो डिफेंस मिनिस्ट्री, सिक्योरिटी मिनिस्ट्री वगैरह होते हैं, उन्होंने जो बैन किया है तो उसमें रीजंस कुछ और भी बताए हैं। सिर्फ ये नहीं बताया कि सिर्फ यही रीज़न था कि वो चाइनीज़ ऐप था या फिर अपना सिक्योरिटी डाटा वगैरह के लिए के लिए कुछ बैन किया गया, बल्कि यहाँ पर कुछ और भी बहुत सारे रीजंस हैं, जैसे कि एडिक्शन। भाई आप जानते हो इंडिया में कितनी ज़्यादा एडिक्शन थी, और इंडिया में क्या काफ़ी जगह उसकी एडिक्शन काफ़ी ज़्यादा थी, तभी उसमें एक रूल आया था कि भैया छः घंटे से ज़्यादा नहीं खेल सकते, ऐसा कुछ रूल पहले भी आ चुका है। मतलब एडिक्शन बहुत ही ज़्यादा थी, और ये किसी भी देश के युवाओं के लिए बहुत बड़ा खतरा होती है, क्योंकि भाई बच्चे पढ़ते बिल्कुल नहीं हैं, और फिर आप जानते ही हो कि कितने सारे सुसाइड केसेस हुए हैं उसके लिए। ऊपर से आप ये भी देखा होगा कि कितने ज़्यादा बच्चों ने अपने पैसे खर्च करे हैं उस पर, लाखों में, हज़ारों में नहीं भाई यार, लाखों में बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है, खासकर इंडिया के लिए कि बच्चे यार कमा तो रहे नहीं है उतना, ऊपर से खर्च इतना ज़्यादा, तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो ये कहीं ना कहीं अपने देश के लिए नुकसान है। इसलिए भाई जितने भी बड़े यूट्यूबर्स हैं, हालांकि काफ़ी लोग खेल रहे हैं तिगड़म चला कर, लेकिन यूट्यूबर्स बड़े बड़े जो हैं वो भी नहीं खेल रहे हैं। उन्हें कहीं ना कहीं भैया उनके तो लिंक होते हैं, उन्होंने भी कभी अभी तक पॉजिटिव नहीं बोला है कि आने के पूरे पूरे चांसेस हैं या जल्दी आ जाएगा। कोशिशें चल रही हैं pubg mobile की तरफ से चल रही हैं, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, लेकिन चांसेस बहुत कम दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर कुछ एक क्वेश्चन भी कहे गए थे कि सेवेंटी क्वेश्चंस क्रॉस करने होंगे आपको, उनका जवाब देना होगा, उसके बाद ही कुछ डिसीजन लिया जाएगा। तो भाई सेवेंटी क्वेश्चंस कोई छोटे मोटे तो होते नहीं है कि भैया बस छोटे मोटे क्वेश्चन, और सेवेंटी कितने भी छोटे मोटे हो, एक आध तो मोटा फंस ही जाएगा यार जिसमें कुछ तिगड़म चल जाए। तो इसलिए यार बहुत मुश्किल है कि pubg mobile इतना जल्दी वापस आने वाला है। और मुझे लगता है कि ये गेमिंग कम्युनिटी के लिए एक बहुत बड़ा चेंज होने वाला है। जैसे आपने देखा ही होगा कि स्काउट भैया ने अभी एक पोस्ट डाला था अपने इंस्टाग्राम पर शायद, कि काफ़ी लोग उन्हें उल्टा सीधा बोल रहे हैं कि वो pubg नहीं खेल रहे हैं, तो उन्होंने कहा था भैया pubg बैन है और ये वो उल्टा सीधा बोला था। तो मतलब फ्रस्ट्रेशन, क्योंकि अब उनकी जो ऑडियंस है भाई, उन्होंने सिर्फ एक गेम खेला है हमेशा से, वो है pubg, तो उनकी ऑडियंस सिर्फ pubg की है, उन्हें वही देखना है, वही उन्हें पसंद आता है।
तो ये थोड़ा सा दिक्कत अब उनके लिए फंस गई है। लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे यूट्यूबर अब अलग अलग Games करने लग गए हैं, तो जो इंडिया की ऑडियंस बनेगी ना वो मिक्सअप बनेगी, मतलब सब Games देखने वाले बंदे मिलेंगे। अब एक ही गेम देखने वाला खेलने वाला बंदा नहीं होगा, जैसे फॉरेन में होता है वैसे इंडिया में भी अब चेंज होने वाला है और हो भी रहा है, क्योंकि आपने देखा काफ़ी जो बड़े यूट्यूबर्स हैं वो अदर गेम कर रहे हैं, व्यूज़ में तो कमी नहीं है, व्यूज़ जितने पहले आते थे pubg पर उतने ही आ रहे हैं। और कोई भी चीज़ स्टार्टिंग में अच्छी नहीं लगती है। स्टार्टिंग में जब मैंने भी सी ओ डी खेला था तो मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लगा था कि यार ये उस टाइप का नहीं है, थोड़ा हाथ नहीं बैठ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, लेकिन फिर धीरे धीरे आदत बन गई। तो ऐसे ही जब pubg अगर दो तीन महीने नहीं आएगा तो अपने आप लोगों की थोड़ी बहुत आदत बन जाएगी। कई लोग मैं देख रहा हूँ अभी से ही सी ओ डी मोबाइल, कुछ फ्री फायर, कुछ वेलोरेंट, ऐसे अलग अलग टाइप के कई Games होते हैं उन पर शिफ्ट हो गए हैं। और उन वो ये भी बोलते हैं कि भाई अब pubg आ भी गया तो बहुत हो गया, अब अब दूसरे गेम से खेलेंगे। और दूसरी बात भैया कि इंडिया की सिक्योरिटी का मामला है तो पहले देश उसके बाद में गेम। भारत के लिए ऐसे हज़ार गेम कुर्बान है। फिलहाल दोस्तों आप देख सकते हो कि एंटी चीटिंग लागू कर दिया यहाँ पर pubg mobile ने, और काफ़ी सारे अकाउंट्स परमानेंटली, एक तरह से बोल सकते हैं यार दस साल के लिए तो परमानेंटली बोलता हूँ मैं उसे, कि बैन कर दिए गए हैं। मुझे तो लगता है यार इंडिया में तो सबसे ज़्यादा बैन हो रही हैं, क्योंकि तिगड़म चलाकर बहुत लोग उसे डाउनलोड कर रहे हैं, खेल रहे हैं, और ये चीज़ बैन हो जाती है अगर ऐसा आप करते हो।